Good evening to everyone. आज का हमारा FREE WEBINAR जो है वो MEDICAL ASTROLOGY के ऊपर है। आप बड़े ध्यान से समझना। मैं खुद एक कॉमर्स पढ़ा लिखा हुआ आदमी हूँ, साइंस से मेरा कोई लेना देना नहीं है, पर मैं काफ़ी साइंटिफिक वर्ड और साइंस वाली चीज़ों से पढ़ाऊँगा आपको। इसमें एक खास बात यह है कि इसमें ज्योतिष के जो डीप सूत्रास है ना, वो डीप सूत्रास की समझ आपको लगेगी और आप उसकी जानकारी प्राप्त करेंगे जो इस कोर्स के अंदर मैंने डाली हुई है डीप सूत्रास की। अब हम शुरू करते हैं इसके अंदर। देखिए क्या है कि ये हमारा डी वन चार्ट है। अब हमने यहाँ राशियाँ लिखी, मेष राशि, वृष राशि, कालपुरुष कुंडली के अनुसार, ठीक है, ये हमारी राशि बनी। अब मेष राशि हमारे सिर में होने वाले रोग होते हैं उनको बताती है, वृष राशि फेस के रोग बताती है, थर्ड राशि शोल्डर सर्वाइकल वगैरह, फोर्थ राशि हार्ट से रिलेटेड, फिफ्थ नाभि से ऊपर का स्टमक होता है, फिफ्थ हाउस, नाभि से नीचे का स्टमक काउंट नहीं होता, नाभि से नीचे का स्टमक कन्या राशि रिप्रेजेंट करती है। सेवंथ हाउस आपके बॉडी के प्राइवेट पार्ट, तुला राशि, मैं राशि से भी बात कर रहा हूं, आप इसे भाव से भी जोड़ लें। राशि और भाव यहाँ पर मिलते हैं ना कालपुरुष कुंडली में। अष्टम भाव आपका एनस पार्ट होता है। Ninth house is your thigh as well as धनु राशि थाई को रिप्रेजेंट करती है। मकर राशि आपके घुटने, अगर मकर राशि और उसका लॉर्ड शनि पाप प्रभाव में तो घुटने की प्रॉब्लम आएगी आएगी। ग्यारह नंबर राशि आपकी पिंडलियों के रोग, बारह नंबर राशि मीन राशि आपके पैरों में दिक्कत। ये राशियाँ इस तरह से बताती है। ये कोर्स जो है मंडे कल स्टार्ट होगा, रात को साढ़े नौ बजे क्लास होगी और साढ़े दस बजे तक चलेगी रात को। और ये जो कोर्स है ये कोर्स फाइव डे का है, ठीक है, फाइव डे कोर्स है। और इसके अंदर आपको वो गूढ़ विषय पढ़ाए जाएँगे जो गूढ़ विषय आपको इजीली कोई नहीं देता है, ठीक है। डेली क्लास होगी ये एंड फीस ओनली इकतीस सौ एक रुपया है। इसमें आपको पीडीएफ के नोट्स मिलेंगे और यूट्यूब जो है रिकॉर्डिंग जो है लाइफ टाइम के लिए मिलेगी, लाइफ टाइम सारी जीवन भर के लिए है, ठीक है। तो ये छोटी सी चीजें थी, मैंने कहा एक बार बता दें। अब आगे चलते हैं।
ग्रहों के कारक तत्व भी हमें समझने हैं यहाँ पर मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के लिए। जैसे पित्त के कारक ग्रह कौन से होते हैं? पित्त वाले अग्नि तत्व के ही ग्रह आएँगे ना, एसिडिटी देने वाले वो हैं मंगल और सूर्य। शनि क्या देता है? वात रोग देगा। वायु वाले जो लोग कहते हैं ना हमें गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बहुत है, तो उनका शनि, चाहे कुंडली आपको नहीं पता, वो कहे जी मेरी कुंडली नहीं है, कोई बात नहीं जी नहीं है, क्या बात हो गई, वात का रोग देता ही शनि है, तो शनि के उपाय कर लो आप, सिंपल सी बात है, शॉर्टकट तरीका भी है ये। और जो है क्या कहते हैं, चंद्रमा जो है वो कफ के रोग देगा, कफ का रोग कौन देगा? चंद्रा देगा, ठीक है ना। तो इस तरह से चलेंगे। शुक्र जो है वो तीनों दे देता है, वात पित्त कफ, शुक्र तीनों दे देगा। इसी तरह बुध भी वात पत पित्त कफ तीनों दे देता है, ठीक है। और गुरु जो है वो आकाश तत्व को रिप्रेजेंट करता है, तो जो सुनने का है उसके अंदर दिक्कत दे देता है। अब आते हैं मेडिकल साइंस के अंदर। The sun represent basically the calcium in the body itself, ठीक है ना। एंड uh, एक और मैं बता देता हूं, दो पॉइंट बता देता हूं। मार्स रिप्रेजेंट सल्फर, ये सल्फर को रिप्रेजेंट करता है बॉडी के अंदर। अगर ये पाप प्रभाव में ग्रह होंगे तो इन इन तत्वों की कमी हो जाएगी या तत्व डिसऑर्डर फॉर्म में हो जाएंगे, सिंपल सी बात है। अब आपको अध्यात्म से भी मैं पढ़ाऊंगा भागवत कथा के अनुसार। अब किसी आदमी में आसक्ति ज्यादा है, एक सेकंड स्पेल गलत हो जाते हैं, पता नहीं क्या समझ में नहीं आ रहा। आसक्ति यानी किसी के प्रति लगाव ज्यादा हो जाना, किसी चीज में ज्यादा पड़ जाना, तो आसक्ति ज्यादा होने से भी वात रोग होता है। तो आप अपनी आसक्ति का त्याग कर दे। अब मान लीजिए किसी आदमी को मोह ज्यादा है, पुत्र का मोह है, धन का मोह है, स्त्री का मोह है, तो उसे कफ के रोग होंगे। कफ का रोग यानी एग्जाम्पल से आप इजीली समझें, कफ का रोग यानी खांसी, जुकाम, नजला। तो जब मेरे पास कंसल्टेंसी के लिए कुंडली आती है ना, बोलता है जी मेरे को कफ ज्यादा है, तो मैं बोलता भैया मोह त्याग है ना पहले तुम। ये भागवत कथा के अंदर व्याख्या आती है इसकी, एस्ट्रोलॉजी से कोई लेना देना नहीं है, ये वो पार्ट है जो मैं पढ़ाऊंगा क्लास के अंदर। अब आते हैं, वेद होता है, वेद टिका होता है तत्वमसी पर, तत्व के आधार पर वेद टिकता है। तो अगर आपका जल तत्व दूषित है तो आपको पेशाब के रोग होंगे। अगर आपका वायु तत्व दूषित है तो आपको दमा, और हार्ट अटैक जो है ये हो जाएगा। अगर आपका अग्नि तत्व दूषित है, metabolism system is being disorder unfortunately, then in that case what we can say, the person will have a problem of pittis and sugar. Sugar उन्हीं को होती है जिनका अग्नि तत्व डिसऑर्डर फॉर्म में चला जाता है, यानी मेटाबॉलिज्म सिस्टम जिसे हम देशी भाषा में जठरा अग्नि कहते हैं, जो नाभि पे होती है। तंदूर अगर अग्नि कमजोर हो जाए ना तो रोटी अच्छी नहीं बन सकती उस पर, क्योंकि अग्नि कमजोर हो गई है। तो जब जातक की अग्नि कमजोर हो जाती है तो उसको शुगर का रोग हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब आपको इसके अंदर गुलिक के बारे में पढ़ाया जाएगा। सॉफ्टवेयर में जी के लिखा होता है, हिंदी में पूरा नाम होता है गुलिक। गुलिक का बहुत बड़ा रोल होता है रोग के अंदर। अब मान लीजिए किसी का कहीं पे भी कुंडली में, मेरे को तो यहाँ लिखना है ना, चंद्रमा के साथ गुलिक बैठा है, चेक कर लीजिए आपकी माताजी को हेल्थ इशू आए होंगे, देख लीजिए। गुलिक का तो काम है रोग देना ही देना है, लेकिन कुछ जगहों पर गुलिक राजयोग भी दे देता है, अच्छा स्वास्थ्य भी दे देता है, क्योंकि मैथ का एक फार्मूला लगता है minus into minus is equal to plus, ये गुलिक होता है। ठीक है, तो गुलिक से हम लोग अच्छे से देखेंगे। अब आप देखिए बड़े सारे योग होते हैं, छोटे से मैं एक दो पॉइंट बताता हूं। Suppose your lagna lord ascendant, lagna lord sitting in the sixth house gives you the roga, lagna lord sitting in the eighth house gives you roga. अब इन दोनों में डिफरेंस है, बड़े ध्यान से समझाना। ये बुढ़ापे में रोग प्रकट होंगे ज्यादा, और ये, ये रोग युवावस्था रहेंगे, यानी बाल्यकाल से लेके बुढ़ापे से पहले की अवस्था युवा अवस्था होती है, वहां तक रोग रहते हैं। अष्टम भाव मैंने ज्यादातर देखने में पाया है कि अगर दीर्घकालीन अष्टम भाव जो होता है ना, एक युवावस्था में भी रोग देता है, कैसे दीर्घकालीन रोग देगा। ये होता है, अ, अ, जो छठा घर होता है, कई कई नियम लगते हैं। छठा हाउस होता है वो वायरल फीवर हो गया, चार पांच दिन के खांसी जुकाम हो गया। अब दूसरा क्या है, अष्टम भाव लंबे रोग देगा, जैसे थायराइड हो गया लंबा चलेगा, शुगर हो गया ये तो चिता के साथ ही जाता है, ये तो जाता ही नहीं है आजकल, ठीक है ना। तो लंबे रोग जो होते हैं वो अष्टम भाव भी देता है, और क्रिटिकल उनको जो बनाने का काम होता है अष्टम भाव का, वो बुढ़ापे की एज में उसको क्रिटिकल बना देगा। ये याद रखना, चेक करके देख लो आप, ठीक है। आगे चलते हैं।
आपको रोग के बारे में सिक्सटी फोर्थ नवमांशा से समझाया जाएगा। सिक्सटी फोर्थ नवमांशा आपको रोग देता है, पीड़ा देता है, वो आपको अच्छे से बताया जाएगा। सिक्सटी फोर्थ नवमांशा का जो लॉर्ड है, उसका काम ही यही है आपको रोग देना। सिक्सटी फोर नवमांशा का स्वामी आपको रोग देगा ही देगा। चलिए फिर आगे चलते हैं कि हमको जो है द्रेष्कोण, बाईसवां द्रेष्कोण का जो स्वामी है, द्रेष्कोण, बाई चांस मेरी दशा चल रही है बाईसवां ही द्रेष्कोण की, रोग दे दिया, सर्वाइकल दर्द कंधे में, शोल्डर में दे दे। बाईसवां द्रेष्कोण का स्वामी रोग देगा, सिंपल सी बात। अभी मैं कुंडली लगा के एक आपको एग्जांपल दूंगा, बड़ा सुंदर सा, आप देखना, उसमें आपको वक्री ग्रह का एक नया मीनिंग भी पता लगेगा, क्योंकि हर जगह हर चीज अलग तरीके से इस्तेमाल होती है। ठीक है, अब ये एक चंद्रमा समझाता हूं मैं आपको। बहुत सारे लोगों को ना चंद्रमा नहीं पता क्या होता है। एक होता है हमारा कृष्ण पक्ष, दूसरा होता है हमारा शुक्ल पक्ष। ठीक है साहब, कृष्ण पक्ष में दिन का जन्म हो, दोपहर का हो, ठीक है, और पंद्रहवीं तिथि जो होती है उसको अमावस्या कहते हैं। ठीक है, दिन का जन्म हो, दोपहर का हो, यानी सूर्य के रहते जन्म हो, प्रातःकाल का भी माना जाएगा, ऐसा नहीं मैं दोपहर कह रहा हूं। चंद्रमा तो रात में आता है, दिन में थोड़ी आता है, तो इसलिए दिन का जन्म हो और एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, जितना आपकी जन्म की तिथि अमावस्या के करीब है, कुंडली में सबसे पापी ग्रह चंद्रमा बनेगा, ये याद रखना। The people they never think about on it. इसने बड़े तगड़े फल खराब कर देने कुंडली के, ठीक है, और कई प्रकार की रोग की जटिलताएं भी पैदा कर देगा। चंद्रमा अपनी राशि जल्दी बदल देता है, सवा दो दिन कह लो या ढाई दिन कह लो, सवा दो दिन बदल लेता है, तो अपन को रिलीफ जल्दी चाहिए। अब रिलीफ जल्दी आने वाली पार्टी नहीं बना, अब ये ये डिले वाली पार्टी बन गया। आगे चलते हैं, ठीक है। अगर आपका लगन का लॉर्ड, जिसे लग्नेश कहते हैं, लगन का लॉर्ड, मान लीजिए किसी का लगन का दो नंबर लगन है, अगर लगन का लॉर्ड पीड़ित है, किससे पीड़ित होगा? पापी ग्रह से। मंगल, राहु, केतु, शनि पापी ग्रह हैं, छह आठ बारह में चला जाए, ऊपर से पापी ग्रह भी पीड़ित कर दे, तो आदमी का शरीर दुबला पतला हो जाता है। साथ में चंद्रमा भी गलती से पीड़ित हो, ठीक है ना।
और कई बार देखने में आया है, आप चेक करना, त्रिकोण में पापी ग्रह, त्रिकोण क्या होता है? एक पाँच नौ, ये होता है ना त्रिकोण, एक पाँच और नौ, ये भी शरीर को खराब कर देता है, दुबला पतला बनाता है शरीर को। अगर आपके त्रिकोण में पापी ग्रह बैठे हैं, कौन है पापी ग्रह? मंगल, राहु, केतु और शनि, ये पापी ग्रह हैं, ये आपके त्रिकोण में आ गए तो आपकी देह को दुर्बल कर देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। सेकंड हाउस, सेवंथ हाउस, ये मारक भाव होते हैं। मारक भाव के स्वामी की दशा सदैव रोग ज़रूर दिया करती है, या इसमें बैठे ग्रह चाहे शुभ है या पापी ग्रह हैं, क्योंकि they are sitting in the मारका भावा, तो ये रोग देना ही देना है आपको, ये पक्की बात मान लीजिए। शास्त्र में तो यहाँ तक कहा गया है, गलती से अगर शनि मार्केश बन जाए तो कुंडली में सबसे प्रबल मार्केश बनेंगे। उस दशा में अगर शनि की दशा आपको लगी है, चाहे महादशा, अंतरदशा या प्रत्यंतर दशा, then it is better for you go for Mahamrityunjaya japa. Mahamrityunjaya के जाप से ही कोई रिलैक्स मिल सके तो मिल सके, अदरवाइज नहीं। इतनी आसानी से शनि महाराज नहीं। ठीक है, कुछ एक नक्षत्र है, उनका एक छोटा सा लाइन है, वो मैं पढ़ाऊँगा नक्षत्र से कैसे दोष आएगा। अब जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल देता हूं, मघा, मूला, अश्विनी, ये किसके नक्षत्र हैं? केतु के नक्षत्र हैं। अब इन नक्षत्रों में किसी एक में मंगल बैठ गया तो इसकी दशा में रोग आएगा ही आएगा, ये मानकर चल लो। आपके पास कुंडली के नीचे वो ग्रह, डिग्री, नक्षत्र सब लिखा होगा, चरण लिखे होंगे, ठीक है ना। तो क्या होगा कि जैसे ही मंगल की दशा आपको आएगी, रोग देगा ही देगा कि केतु के नक्षत्र हैं। आगे चलते हैं। अब आपको एक बड़ा अच्छा सूत्र सिखाता हूं। सूत्र क्या है, मान लीजिए, हाँ यहाँ ले लेते हैं, किसी का यहाँ पर दो नंबर में चंद्रमा उच्च का बैठा है, मेष लगन है, उच्च का हो गया ना चंद्रमा। आप अपना चंद्रमा देख लो, आप ढीला ढीला कमजोरियत महसूस कब करोगे, कब आपको रोग प्रकट हो जाता है। देखो मेडिकल साइंस के अंदर ना एक सॉफ्ट साइंस बोला जाता है।
आज बोलने लगे हमारा शास्त्र ये कहता है कि कोई भी जो रोग प्रवेश होता है, हमारी स्किन से, हमारी बॉडी से छह इंच के डिस्टेंस पे हमारी ओरा होती है। पहले रोग हमारी ओरा में प्रवेश करता है, उसके बाद देह में प्रवेश करता है। But scientists they never talk about of these subject because this is some uh, they say that it could be a mythology, अध्यात्म से जुड़ा हुआ भी है, तो इसलिए they are not coming up openly, but indirectly they are finding it out. Yes, this is a true कि पहले जो रोग है वो हमारी ओरा में प्रवेश करता है। अब हम ढीले कब हो जाएँगे, कब हमारे स्वास्थ्य में ढीलापन आएगा या हमें रोग कब होगा, तो जहाँ जन्म का चंद्रमा है, जो फेरों के लिए नियम लगता है ना, वही नियम यहाँ लगेगा। जो पंडित जी फेरों के लिए देखते हैं ना, जन्म के चंद्रमा से चौथा चंद्रमा, जन्म के चंद्रमा से अष्टम का चंद्रमा, जन्म के चंद्रमा से बारहवां चंद्रमा, ये रोग की तारीख है, इस दिन रोग आएगा आपको। बात खत्म, सिंपल सी बात, पता लग गया आपको कि मुझे रोग आना है कब है, रोग आने की तिथि पता लग गई आप। अब देख लो गोचर निकाल करके। Now you feel uncomfort on these days, ठीक है। तो भगवान ने अगर कोई रोग देना होगा तो तभी प्रकट होता, आगे पीछे नहीं प्रकट होगा वो। अब एक और बात बताते हैं, सिंपल सा फार्मूला सीखिए। अगर किसी का मंगल वक्री कहीं पे भी बैठा है, यहाँ बैठा है aspecting the fifth house, suppose यहाँ बैठा है aspecting the fifth house, clear है, ठीक है ना। मंगल यहाँ बैठा है aspecting the fifth house, it gives you the abortion, miscarriages, समझ गए ना। मंगल जो अपना गुण धर्म है वो उसने देना ही देना है, ठीक है। और यही काम केतु भगवान भी करते हैं। कोई ये ना सोचे, केतु को कहते हैं कुंजवत, कुंज यानी मंगल, केतु को बोलते हैं कुंजवत। अब मान लो किसी का बुध जो है नीच का है, कहीं पे भी, मेरे को यहाँ कहीं तो लिखना है ना, मैं कहीं लिख देता हूं। मान लीजिए मैंने लिखा बारह नंबर में बुध लिखा, ये नीच का हो गया, नहीं गलत लिख गया मैं, आठ नंबर लिखी हमने राशि, यहाँ चंद्रमा लिखा, चंद्रमा नीच का है, क्लियर। चंद्रमा की एक ही दृष्टि होती है सप्तम, और कोई दृष्टि नहीं होती। सामने बुध महाराज बैठे हैं, तो ये क्या देंगे, नीच के चंद्र, बड़े ध्यान से सुनना, मेडिकल भाषा का इस्तेमाल होगा। चंद्रमा रोग दे सकते हैं, पहला रोग देंगे हाइड्रोथोरक्स का, दूसरा रोग देख सकते हैं पाइथाथोरक्स का, तीसरा रोग दे सकते हैं हाइड्रोन्यूमोथोरैक्स का, और चौथा रोग दे सकते हैं हीमोथोरैक्स का। ये मेडिकल की भाषा की बात कर रहा हूं साहब, वो वाली बात नहीं कर रहा हूं आपसे। पहला रोग हाइड्रोथोरैक्स, दूसरा पायोथोरैक्स, तीसरा हाइड्रोन्यूमोथोरैक्स, चौथा हीमोथोरैक्स। ये चार प्रकार के रोग दे देगा चंद्रमा, अगर नीच का चंद्रमा ने बुध को देख लिया तो। ये रोग कहाँ आएगा? लंग्स में आएगा। कुंडली में कहीं पे भी देखे भाई साहब, रोग तो आना लंग्स में ही है ये, क्योंकि श्वास प्रक्रिया के कारक बुध देव हैं ब्रीथिंग के। चंद्रमा शरीर में जल तत्व के कारक हैं, पिछहत्तर प्रतिशत पानी है ना शरीर में हमारे, तो ये लंग्स में ही प्रकट होना है। कोई ये ना सोचे शरीर के किसी और अंग में प्रकट होगा, ठीक है। इस पे मैं थोड़ा सा वर्क कर रहा हूं। कुछ लोगों के ना घुटनों में पानी भर जाता है, so I am taking up some combination. जब कोई ऐसी कुंडली आती है तब मैं थोड़ा दिमाग और एडवांस लेवल पर लगा लेता हूं, ठीक है। फिर हम एक सुदर्शन चक्र पद्धति करेंगे। अब मैं आपको सिखा देता हूं, अभी कर लोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। सुदर्शन चक्र पद्धति, लगन नंबर एक लगन लेंगे हम, नंबर दो चंद्र लगन लेंगे, नंबर तीन सूर्य लगन लेंगे, ठीक है। अब इन तीनों से सिक्स हाउस देखेंगे, या जो हमने कॉम्बिनेशन देखे हैं उससे भी देखेंगे, या एट्थ हाउस देख लेंगे ज्यादा ज्यादा। अगर कोई ग्रह कॉमन निकल आया तो ये निश्चित मान के चलिए महाराज जी रोक देंगे देंगे आपको। कहीं पे भी मान लीजिए यहाँ पे सिक्स लॉर्ड बुध बना, बाई चांस सूर्य से भी ये सिक्स बना लेकिन चंद्रमा से नहीं बना, या चंद्रमा से बना, तो जहां दो जगह कॉमन आ गया ना तो रोक तो देना ही देना ग्रह ने महाराज। अच्छा, अब आपको एक और अच्छी चीज बताता हूं। मैंने अभी पीछे इसमें थोड़ा सा खोज किया। अब लोग ना जब किसी की डेथ हो जाती है शमशान भूमि में पूछेंगे पंडित जी वो पंचक तो नहीं लगा हुआ, और आप हार्ट की सर्जरी कराने जा रहे हो, अपनी आंखों की सर्जरी कराने जा रहे हो, किडनी का ऑपरेशन कराने जा रहे हो, अरे यार पूछ तो लो यार पंचक तो नहीं लगा हुआ। पंचक लगा हुआ है तो ट्रीटमेंट आपका उस समय ऑपरेशन में कुछ ना कुछ कमी रहेगी, ये बात पक्की मान लेना। वो कहते हैं ना, जैसे मैं एग्जांपल से देता हूं, देखो बड़े अच्छे से समझिए। मेरे हाथ में ये घड़ी है, ये घड़ी शोरूम से जाके खरीदी और कई बार खराब निकल आती है, तो हम क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट आ गया। क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट आ गया। मान लीजिए आपने टीवी खरीदा और टीवी में कोई गड़बड़ दी, नए टीवी लेके आए शोरूम से, उसमें दिक्कत आ गई, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग कॉमन भाषा में, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट। तो जब आपने ऑपरेशन करा लिया पंचक में तो मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट आ गया।
समझ गया? तो वो चीज है। आगे चलते हैं। आपको इसके अंदर मैं जो एक्स्ट्रा जो अच्छी चीज पढ़ाऊंगा, कुत्ता आपको काटेगा, डॉग बाइट, मेरी हर क्लास में कंफर्म की है, जहां ये टेक्निक लगती है मैं कंफर्म करता हूं। क्या गाय आपको सींग मार सकती है या भैंस मार दे सींग? आप अच्छे भले पटरी पर चल रहे थे, पता लगा पीछे से किसी ने बाइट होगी, पटरी पे आके ठोक दी। आपने कई रील देखी होंगी, आदमी अच्छा वाला साइड पे खड़ा, पटरी पे कार आ गई, ठोक दिया उसको। वो कुंडली में योग होते हैं, जबकि ये कोर्स मेडिकल का है, but I think I should add on these three point also, ये भी देने चाहिए और पढ़ाने चाहिए अच्छे से। So I teach you all this combination. फिर क्या होता है कि जो कुछ रोग जटिल हो जाते हैं। जटिल किससे हो जाते हैं? गुलिक और बाधक पति का जब मिलन हो जाता है तब वो रोग जटिल हो जाएगा, ये मैं बता रहा हूं। इतनी आसानी से आराम नहीं आएगा। हम लोग क्या है कि मेडिकल साइंस के पीछे भागते हैं, भागना चाहिए, कराना चाहिए। आज यही सुविधा उपलब्ध है। आयुर्वेद तो सिलबट्टे वाली विद्या मानते हैं लोग, जबकि अगर आप ट्रू इंडियन हिस्ट्री पढ़ें तो केरल के अंदर अंग्रेज जब युद्ध कर रहे थे इंडियंस के साथ, तो एक अंग्रेज की नाक कट गई थी, ठीक है, तो नाक लटक सी गई थी, तो भागा वो वहां से युद्ध से, तो बाई चांस एक आयुर्वेद वाले के पास पहुंचा, ये है हिस्ट्री में लिखा हुआ। उसने जड़ी बूटी घिसकस के नाक पे लगाई, हड्डी वो जुड़ गया नाक। अब आपको बेहोशी का इंजेक्शन लगाया जाता है ना, शिमला के पास जंगलों में चले जाइए, वहां पत्ते मिलते हैं, उस पत्ते को शरीर के जिस अंग पे रगड़ेंगे वो वो अंग सुन्न हो जाता है। आया आयुर्वेद जो है मीनिंगलेस हो गया है। जबकि आप देखो तो सही ना, 300 साल पीछे चले जाओ, आयुर्वेद ही तो था और था क्या आपके पास। अब आगे चलेंगे हम बालारिष्ट। बालारिष्ट क्या होता है जीवन में? वो जीरो से बारह, यानी बारह वर्ष तक की आयु का एक तो कारक ग्रह हम चंद्रमा देखेंगे, चंद्रमा को देखना बहुत जरूरी है। फिर दूसरा पॉइंट, सबसे पहले चंद्रमा ही है, दूसरा पॉइंट लगन को देखेंगे, तीसरा पॉइंट लग्नेश को देखेंगे कि महाराज जी कहां बैठ गए, छह आठ बारह में तो नहीं चले गए। तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन से हमको बालारिष्ट मिलता है। फिर आपको एक टेक्निक सिखाई जाएगी। क्या टेक्निक सिखाई जाएगी? आप उसको कंफर्म मोहर लगा के कह सकते हैं। अब कुछ बच्चे जन्म से ही बड़ा मेडिकल ट्रीटमेंट मांगते हैं। You have done something wrong in your previous birth, so the God has given you the punishment even after the birth. जैसे ही आपने जन्म लिया आपकी पनिशमेंट चालू हो गई। How to see from the chart, we can easily, hardly मुझे एक मिनट लगेगा, वो भी ज्यादा समय बता रहा हूं ये टेक्निक सिखाने में आपको हार्डली एक मिनट लगेगा, ठीक है।
अब मृत्यु के कारक ग्रह कौन से बन जाते हैं? मार्केश बनता है। देखो, हमें पढ़ाया ये जाता है या हमने पढ़ा ये है कि अष्टम भाव हमारा मृत्यु है, पर मृत्यु ज्यादातर उसका पिछला भाव देता है, यानी सेवंथ हाउस। हर भाव से ट्वेल्थ हाउस। अब कुंडली में बारह भाव होते हैं ना, एक से बारह तक। बारह भाव क्या है? एग्जिट, बाहर निकली है पतली गली से, यही मीनिंग है ना। इसी, इसीलिए तो इसको क्या कहते हैं हम लोग, मोक्ष का भाव। तो अष्टम भाव की दशा हो, अष्टम भाव के स्वामी की दशा हो, उसमें सप्तमेश की दशा आ जाए तो पतली गली से निकलने का योग बन गया। अगर यहाँ पर शुभ ग्रहों का प्रभाव आ रहा है तो आपको मृत्यु तुल्य कष्ट होगा बस। और वैसे भी कभी भी किसी की मृत्यु की भविष्यवाणी नहीं करनी चाहिए, ये मर्यादा के अनुरूप नहीं है। हो सकता है आपकी कैलकुलेशन गलत हो, अगले का आपने खून सुखा डाला, ये बुद्धि वाले काम नहीं है। कभी नहीं किसी को कहें, आप कहिए मृत्यु तुल्य कष्ट, आपको दिख भी गया, आप इंटेलिजेंट भी हैं, आपकी गणना भी अच्छी है, तब भी नहीं बोले। सामने वाला बेचारा अपनी परेशानी लेके आया है, आप उसके सिर पे होठ लाद रहे परेशानी, ऐसे थोड़ी होता है। ठीक है, फिर आपको एक सोराइसिस की टेक्निक सिखाई जाएगी। सोराइसिस हो जाता है, इसके अंदर सबसे अच्छा परहेज नमक का होना चाहिए सोराइसिस के अंदर, वैसे बता रहा हूं आयुर्वेद के अनुसार। और इसका जो कारक ग्रह होता है ना, बेसिकली बुध होता है। इसके अंदर मैंने एक चैप्टर रखा है अर्टिसेरिया, सॉरी ए है urticaria. I teach you the how a person having a disease of urticaria, वो सोराइसिस के अंदर अर्टिसेरिया होता है। तो मैं जो, अ, MEDICAL ASTROLOGY पढ़ाता हूँ वो मेडिकल वे में ही पढ़ाया जाएगा। राहु केतु शनि ये बोल बोल के आपका दिमाग का दही नहीं करना मुझे, ठीक है। अब आपको एक चीज बताता हूं। अब बीच बीच में क्या है कि है तो ये कोर्स किसका, वैदिक का है। वैदिक से हम लोग पढ़ाएंगे ना आपको क्या, MEDICAL ASTROLOGY, ठीक है। अब इसके अंदर मैं नाड़ी का भी थोड़ा गुण डाल देता हूं, मेरी हॉबी है या ये मेरा पैशन है, मैं मिक्स कर देता हूं। मंगल के साथ अगर आपकी कुंडली में राहु है तो ये क-, नाड़ी कहती है अनइवन टीथ, आपके दांतों में कोई ना कोई दिक्कत रहेगी। Secondly, Mars is the कारका of blood and Rahu is a poison. There could be a possibility there is an infection in your blood और, आ, ब्लड के अंदर कोई ना कोई कमी जरूर होती है, ठीक। तो मैं इस तरीके से आपको बताऊंगा। अच्छा, दूसरा क्या होता है कि खर ग्रह भी हमें रोग बहुत तगड़ा देते हैं। खर ग्रह, ठीक है, अब मैं एक चार्ट लेकर के आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। अब आप देखिए, अब यहाँ पर वक्री ग्रह का एक अलग मीनिंग मिलेगा आपको समझने के लिए, आप समझने का प्रयास करिएगा वक्री ग्रह को। अब मैं आपको पहले ये बता देता हूं, इस जातक को आंखों में भेंगापन है। आंखों में क्या है? भेंगापन है। अब आप एस्ट्रोलॉजी से समझिए, ये जो है चंद्रमा की साइड है, ये सूर्य की साइड है। सूर्य यानी आपकी कुंडली का राइट हैंड जो है वो सूर्य का है, सेकंड हाउस सूर्य का है, ठीक है। ये ट्वेल्थ हाउस होता है, ये लेफ्ट साइड है, ये चंद्रमा है, ये दाईं आंख है, ये बाईं आंख है। क्लियर हो गया? अब आप देखिए, बाईं आंख का स्वामी एग्जॉल्टेड है, इसकी राइट I में दिक्कत आई है, तभी भेंगापन आया। अब कैसे दिक्कत आई है वो ध्यान से देखना है, ठीक है। ध्यान से क्या देखना है, केतु वक्री है, मंगल वक्री है, ठीक है। एक और बता देता हूं, वक्री ग्रह, आप सुनिए, वक्री ग्रह का अर्थ होता है टेढ़ापन, वक्र दृष्टि, तिरछी निगाह से देखना, हम बोलते हैं ना, मम्मी अपने छोटे बच्चे को टेढ़ी आंखों से देख लेती है, खबरदार शरारत करी, तिरछी निगाह से देख लेना, समझ आया? इशारे से समझा देना। तो वक्री ग्रह, अब आप देखिए ट्वेल्थ लॉर्ड जो है वो कहाँ गया? सूर्य थर्ड हाउस में बैठा है, मित्र राशि में बैठा है, that is very good. लेकिन हम ये कैसे भूल गए, थर्ड हाउस मारक भाव होता है, अष्टम से अष्टम, भवात भावम सिद्धांत लग गया। क्लियर है? मंगल जो है अपने अंदर केतु का प्रभाव, वक्र प्रभाव, टेढ़ापन वो डाल रहा है सूर्य पर। सूर्य पर डालने के कारण वक्र दृष्टि जो है उसकी आंख में प्रॉब्लम आई। तो दो पॉइंट हुए यहाँ पर, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं आप लोगों के लिए। क्या है कि सूर्य जो है वो दाईं आंख का कारक होता है और वो थर्ड हाउस में बैठ गया, अष्टम से अष्टम हुआ। क्लियर है? बात क्लियर अच्छे से हो गई। अब आप ध्यान से देखिए, सेकंड हाउस का लॉर्ड क्या बना? शुक्र बना।
कहाँ बैठा है? मारक भाव में। ये एक छोटा सा दोष आ गया, मैं प्यार से कहता हूँ। अभी शुक्र को कौन देखा है? वक्री राहु। यानी हाउस में बैठे ग्रह को भी वक्री ग्रह ने देख लिया। हाउस पीड़ित हुआ, आँख का कारक ग्रह भी पीड़ित हुआ, तभी भेंगापन आएगा। अगर इन दोनों में से अगर सूर्य पीड़ित नहीं होता, केवल सेकंड हाउस पीड़ित होता, तब आप भेंगापन नहीं कह सकते। उसके लिए कंडीशन ही यही है कि कारक का पीड़ित होना परम आवश्यक है। अगर कारक पीड़ित नहीं होगा, भाव पीड़ित नहीं होगा, भाव का स्वामी, बड़े ध्यान से सुन लीजिए, भाव भाव का स्वामी और कारक, इन तीनों का पीड़ित होना परम आवश्यक है रोग के लिए। ये फार्मूला है सिंपल सा रोग का, आपको आ गया ज्ञान में, ठीक है। चलिए अब जो है किसी की कोई क्वेरी है तो आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए और मेरे से पूछ सकते हैं, मैं बता सकता हूँ आराम से, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बाकी खरगर है, बाईसवां द्रेश कोण, चौसठवां नमान, सर्प द्रेश कोण, ये सब पढ़ाया जाएगा। ये डीप नॉलेज है एस्ट्रोलॉजी की, जो यहीं पर ही यूज होती है ज्यादा बढ़िया तरीके से, बाकी जगह इतने बढ़िया तरीके से वो यूज नहीं होती है। किसी की कोई क्वेरी है तो मुझे बताइए, otherwise we are going to wind up the class. और ये क्लास कल रात को साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े दस बजे तक चलेगी, एक घंटे की क्लास होगी, पांच दिन का कोर्स है, इकतीस सौ एक फीस है। हाँ जी अनिल जी, आपका कोई प्रश्न है तो बताइए सर, अनम्यूट करिए सर, अनम्यूट कर लीजिए, मैं कर दूं क्या यहाँ से? हाँ हो गया आपका, बोलिए सर।
सर रेमेडी सर इन, इन बीमारियों की रेमेडी भी बताएँगे?
नहीं, रेमेडी नहीं है यहाँ, बीमारी समझ में आ जाए बहुत बड़ी चीज है। पांच दिन की क्लास में रोग को पकड़ लेना ही समझ है ना सर, आपको दिशा ज्ञान हो जाए रोग का, यही बहुत बड़ी बात है। लोगों को तो रोग ही नहीं पता लग पाता हो क्या रहा है, बेचारे दुनिया भर के टेस्ट करा करा के थक जाते हैं, समझ रहे हैं। रोग का जो निदान वाली चीज है ना, रेमेडी का, वो मेरा अलग कोर्स है,
ठीक है।
वो तीन हफ्ते का कोर्स है मेरा अलग से। इसमें मैं रोग समझाऊंगा कैसे प्रकट होते हैं, तो यही समझ आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। ठीक है सर, चलिए, have a good day, good night to all of you, thank you.